साथियों, कोरोना के विरुद्ध इस लड़ाई में हमने कदम कदम पर दुनिया के सामने उदाहरण प्रस्तुत किया है। ऐसे समय में जब कुछ देशों ने अपने नागरिकों को चीन में बढ़ते कोरोना के बीच छोड़ दिया था, तब भारत चीन में फंसे हर भारतीय को वापस लेकर आया। और सिर्फ भारत के ही नहीं, हम कई दूसरे देशों के नागरिकों को भी वहां से वापस निकाल करके लाए। कोरोना काल में Vande Bharat Mission के तहत 35 लाख से ज्यादा भारतीयों को विदेशों से भारत लाया गया। मुझे याद है, एक देश में जब भारतीयों को टेस्ट करने के लिए मशीनें कम पड़ रही थी, तो भारत ने पूरी टेस्टिंग लैब यहां से वहां भेज करके उसको वहां सजाया, लगाया, ताकि वहां से भारत आ रहे लोगों को टेस्टिंग की दिक्कत ना हो।
तो फ्रेंड्स, अभी आपने ये सुन लिया होगा कि ये हमारे देश के प्रधानमंत्री का अभी लेटेस्ट भाषण है, जो कि अभी उन्होंने वैक्सीन के लॉन्च के समय में दिया था। बीते कल भारत में वैक्सीन की शुरुआत की जा चुकी है, जिस मौके पर हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने अपने कई सारे अचीवमेंट को गिनाना शुरू कर दिया, जिसमें उन्होंने Vande Bharat Mission का नाम भी लिया है और ये भी बताया है कि भारत ने कैसे दूसरे देशों में फंसे हुए लोगों को निकालने के साथ-साथ दूसरे देशों के लोगों को भी लाने का काम किया है। यहाँ पर हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पूरी बात को नहीं बताया है। भारत ने Vande Bharat Mission से लोगों को दूसरे देशों से निकालने का काम तो किया है, लेकिन इसके साथ-साथ लोगों को लूटने का काम भी किया है। ये बात मोदी जी ने अपने भाषण में नहीं बताई है। इसके अलावा सबसे ज़रूरी बात है कि भारत अभी भी उन देशों से उड़ानों को चालू कराने में सफल नहीं हो पाया है जहां पर बहुत सारे भारतीय ट्रैवल करके जाना चाहते हैं। यहां पर हमें पता है कि उन देशों की सहमति जरूरी है, तभी यहां पर भारत सरकार उड़ानों को चालू करवा सकती है, लेकिन यहां पर भारत सरकार लिमिटेड तौर पर भी उड़ानों को चालू नहीं करवा पा रही। सऊदी अरेबिया जहां पर सबसे ज़्यादा भारतीय काम करने के लिए जाते हैं और बहुत सारे लोगों की नौकरियां और उनकी पूरी इनकम सऊदी अरेबिया पर ही निर्भर है। इस समय वो लोग पिछले 10 महीने से घरों में बैठे हुए हैं और सऊदी अरेबिया नहीं जा पा रहे। यहाँ पर मोदी जी को उनके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है या फिर इसके ऊपर मोदी जी बात ही नहीं करना चाहते। भारत यदि चाहती तो सऊदी अरेबिया से कुछ लिमिटेड तौर पर उड़ानों को चालू करवा सकती थी, क्योंकि जब यहाँ पर यूके से अपनी उड़ानों को चालू करवा सकती है तो फिर सऊदी अरेबिया के मामले में भारत एक भी फ्लाइटों को चालू क्यों नहीं करवा पा रही।
फ्रेंड्स, भारत सरकार पूरे तरीके से यहाँ पर फेलियर है। हम इसको लेकर पहले भी वीडियो बनाते रहे हैं और आगे भी इसको लेकर आवाज़ उठाते रहेंगे। आप भी अपना इसमें सहयोग दे सकते हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करके, ताकि सभी लोगों को इसके बारे में पता लग सके।